सबसे पहले दोस्तों मैं आप लोगों से माफ़ी चाहता हूं कि दो तीन दिनों से मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था, घर के कुछ कामों में इंगेजमेंट ज़्यादा थी जिसकी वजह से मैं वीडियो कंटिन्यू नहीं बना पा रहा था दोस्तों। लेकिन आज से आपको कंटिन्यू हर वीडियो एंड मार्केट का अपडेट मिलता रहेगा। तो सबसे पहले मैं बता दूं दोस्तों कि इसी बीच में बाइनेंस जैसे प्लेटफॉर्म पे दो कॉइन लिस्ट हुई है और आपको पता है कि जब भी कोई कॉइन बाइनेंस जैसे प्लेटफॉर्म पे लिस्ट होती है तो क्या डिफरेंसेस देखने को मिलती है। ऑफकोर्स उसके प्राइस पंप करती है। लेकिन दोस्तों अभी आपको मालूम है कि पूरा मार्केट विद इन वन वीक में या उससे पहले से हम बात करें तो बहुत ज़्यादा मार्केट नीचे गिरी हुई है। तो इस बीच में सबसे अच्छी बात ये हुई है कि वो दोनों कॉइन इधर बाइनेंस पे लिस्ट होने के बाद बहुत बड़ा पंप देखने को नहीं मिला है। तो ये नेगेटिव पॉइंट है कि पॉजिटिव, जस्ट थिंक दोस्तों। ये मेरे अकॉर्डिंग ये पॉजिटिव बात है कि बहुत बड़ा पंप नहीं दिखा है क्योंकि मार्केट अभी डाउन बीआरएस देखने को मिल रही है। तो इसका फ़ायदा ये होगा दोस्तों कि जैसे मार्केट पंप करेगी वो दोनों कॉइन भी ज़बरदस्त उस कॉइन में भी पंप देखने को मिलेगा। तो अगर अभी उस कॉइन को होल्ड कर लेते हैं तो अचानक उसमें ग्रोथ जो आपको देखने को मिलेगी दोस्तों उसका आप बेनिफिट निकाल पाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आखिर वो कौन सा कॉइन है। वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों। और साथ में मैं बता दूं कि ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, जो लोग भी अभी तक इस चैनल को ज्वाइन नहीं किए हैं दोस्तों तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है दोस्तों। तो दोस्तों एक और छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। तो दोस्तों जो मैं बात कर रहा हूँ सबसे पहले कॉइन की, तो उस कॉइन का नाम है illuvium, जिसको शॉर्ट में I L V भी हम कहते हैं। I L V आप करके सर्च करेंगे कॉइन मार्केट कैप पे या कॉइन स्टेट, कहीं भी आपको सर्च करेंगे आपको मिल जाएंगे I L V illuvium. ठीक है दोस्तों, ये कॉइन आप देखेंगे तो 22 सितंबर को ये ऑलरेडी लिस्ट कर दी गई थी बाइनेंस जैसे प्लेटफॉर्म पे। और कब की थी दोस्तों, तो यूटीसी टाइम के अकॉर्डिंग देखेंगे तो 6 बजे और इंडियन टाइम के अकॉर्डिंग आप देखेंगे तो लगभग में दोस्तों ये जो है 11:30 बजे लिस्ट कर दी गई थी 22 सितंबर को। ठीक है, और इस विड्रॉल स्टार्ट हो चुकी थी नेक्स्ट डे 11:30 बजे यानी 23 सितंबर से स्टार्ट हो गई थी दोस्तों। अगर हम बात करेंगे कि क्या है ये I L V यानी illuvium, तो सिंपल है दोस्तों कि ये कॉइन एक गेमिंग ब्लॉकचेन पे बनी हुई है। आप यहाँ पर देख सकते हैं three D R P G blockchain game है ये illuvium. और इसमें आपको वही चीज़ आपको देखने मिलेगा, बैटलिंग वगैरह, जिस तरीके से गेम में बैटल होती है तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। और इस गेम में आप illuvium को, अगर आप चाहते हैं illuvium को स्टेक करना, तो इसमें आप गेम करेंसी के रूप में इस illuvium को यूज कर सकते हैं और कुछ इथेरियम वगैरह भी आप अर्न कर सकते हैं दोस्तों। मैं बता दूं कि illuvium जो, ये illuvium जो टोकन है ये इथेरियम के ब्लॉकचेन पे बनी हुई है। इसके बारे में डिटेल में आप देखना चाहेंगे तो इसके वेबसाइट पे आप विजिट करेंगे तो इसके वेबसाइट पे आप आएंगे दोस्तों तो जैसे कि ये थ्री डी गेमिंग है, आपको मैंने बोला कि ये क्या है, थ्री डी गेमिंग है, तो इसके इंटरफेस पे आएंगे ना तो आपको थ्री डी जैसा फीलिंग आपको देखने को मिलेगा। जिस तरीके से देख रहे हैं दोस्तों कि किस तरीके से थ्री यानी उभरता हुआ पिक्चर आपको देखने को मिल रहा है, करेक्ट। तो ये एक थ्री गेमिंग प्लेटफॉर्म है और ये इथेरियम के ब्लॉकचेन पे बनी हुई है दोस्तों। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको भी इसके बारे में डिटेल जानकारी मिलेगी, लेकिन मैं अभी इसकी वेबसाइट के बारे में बात नहीं करने वाला हूँ, इस कॉइन के बारे में। सिंपल मैं आपको इन्फॉर्म कर रहा हूँ दोस्तों कि ये कॉइन 22 सितंबर को, यानी आज से अगर हम देखेंगे दोस्तों तो सिर्फ पाँच दिन पहले ये लिस्ट हो चुकी है बाइनेंस जैसे प्लेटफॉर्म पे। तो अगर हम बात करेंगे तो ये इसकी करंट प्राइस क्या चल रही है illuvium की, आईएलवी की, तो अभी करंट प्राइस आप देखेंगे 525.50 59 डॉलर पे ये ट्रेड कर रही है। 525 डॉलर पे दोस्तों ये ट्रेड कर रही है। पिछले 24 घंटे में कुछ खास नहीं, 2.82% का ग्रोथ देखने को मिल रहा है, जो बहुत ही कम जरूर है। एक्चुअली में ऐसा क्यों हो रहा है दोस्तों? क्योंकि पूरा मार्केट आप देखेंगे गिरा पड़ा है, सारा मार्केट गिरा पड़ा है, तो इसमें भी कुछ खास पंपिंग है नहीं और ना देखने को मिल रही है। हालांकि आज के डेट में देखेंगे तो आज के डेट में ये देखेंगे आपको लगभग में दोस्तों 23 सितंबर को देखेंगे तो ये, ये अपने हाईएस्ट पे पहुंची हुई थी, 634 डॉलर पे पहुंची हुई थी दोस्तों। लेकिन उसके बाद से मार्केट क्रैश है तो अभी ये फिलहाल में 525 डॉलर पे ट्रेड कर रहे थे। एक ये कॉइन है दोस्तों, इसके, इसको अगर आप चाहते हैं तो अपने रिसर्च के अकॉर्डिंग एक बार रिसर्च कर लेंगे, समझ लेंगे, तो उसके बाद आप इस कॉइन को होल्ड कर सकते हैं। मार्केट कैप के अकॉर्डिंग देखेंगे 186 पोजीशन पे आ रहे हैं दोस्तों। टोटल मार्केट कैप आप देखेंगे 333 मिलियन डॉलर है इसका टोटल मार्केट। और अवेलेबल सप्लाई में आप देखें, टोटल सप्लाई आप देख सकते हैं सेवन मिलियन टोटल सप्लाई है। और अवेलेबिलिटी कितना है दोस्तों, बहुत ही कम हो गई है। टोटल सप्लाई के अकॉर्डिंग आप देखेंगे बहुत ही कम गई है। अभी आप देखेंगे six lakh thirty four thousand seven hundred seventy six अभी इसकी अवेलेबिलिटी यानी इस टोकन की अवेलेबिलिटी आपको दिख रही है। तो पहला कॉइन तो ये हो गया दोस्तों। एंड सेकेंड कॉइन जो बाइनेंस जैसे प्लेटफॉर्म पे लिस्ट हुई है उसका नाम है दोस्तों yield guild game. जी हाँ, yield guild games, ये जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम देखेंगे तो बाई जी जी के नाम से जानते हैं, बाई जी जी के नाम से जानते हैं। ये कॉइन है दोस्तों जस्ट आज से तीन दिन पहले यानी 24 सितंबर को ये लिस्ट हुई है। आप देख ले 24 सितंबर को ये लिस्ट हुई है साढ़े ग्यारह बजे ही से। अगर छः टाइम दिया हुआ है छः बजे तो इसका यूटीसी में टाइम तो इंडियन टाइम हो जाएगी साढ़े ग्यारह बजे। ओके, तो ये साढ़े ग्यारह बजे लिस्ट हुई है। और अगर हम बात करेंगे तो ये क्या है, yield guild games क्या है दोस्तों, तो ये भी एक डिसेंट्रलाइज ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन है। और ये जो टोकन है, ये टोकन दोस्तों एनएफटी में इन्वेस्ट करती है। एनएफटी आई होप कि आप लोगों को पता है कि एनएफटी एक प्रकार का यूनिक इमेजेस, म्यूजिक वगैरह होती है जो अपने अपने एक खास खास चीज़ें होती है, यूनिक होती है, और इन चीज़ों को यानी एनएफटी को फिर यूज़ किया जाता है अलग ब्लॉकचेन बेस्ड गेम्स में या वर्चुअल वर्ल्ड में इसको यूज़ भी करते हैं। तो ये भी अगर देखेंगे इसके भी प्लेटफॉर्म पे आएंगे दोस्तों तो आपको इसका भी प्लेटफॉर्म गेमिंग प्लेटफॉर्म की तरह है। और जैसे कि आप आ जाइए इसके वेबसाइट पे, मैं चलता हूँ आपको लेकर इसके वेबसाइट पे आएंगे दोस्तों तो इसके वेबसाइट पे आप देखेंगे इस तरीके से कुछ आपको इंटरफेस मिलेगा। आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं YGG is a play to earn gaming guild. अगर आप चाहते हैं तो ये भी यहाँ पर आप खेल कर YGG को आप अर्न भी कर सकते हैं। यहाँ वाइट पेपर दिया हुआ है, वाइट पेपर पर क्लिक करके आप यहाँ पर इसके प्लान के बारे में, रोड मैप के बारे में आप जान पाएंगे। तो सिंपल समझिए दोस्तों, इस वीडियो में मैं यही बताना चाह रहा हूँ कि दो कॉइन जो बाइनेंस पे लिस्ट हुई है, एक illuvium जिसको ILV and दूसरा है YGG यानी yield guild game. ये दो कॉइन जो है लिस्ट हुई है। अगर इसकी करेंट प्राइस हम बात करें तो इसकी करेंट प्राइस क्या है दोस्तों, तो आप यहाँ पर देख पाएंगे कि इसकी करेंट प्राइस क्या चल रही है। एक बार मैं सर्च कर लेता हूँ, यहाँ पर yield guild games पे आ जाते हैं। तो अभी इसकी current price five dollar five point fifty one dollar पे ये ट्रेड कर गया। पिछले 24 घंटे में गिरावट देखने को मिल रही है, नाइन, नाइन पॉइंट इलेवन परसेंट का गिरावट है। तो इसलिए गिरावट है दोस्तों कि ऑलरेडी आप पूरा मार्केट आप देख लेंगे, पूरा मार्केट गिरा पड़ा है, सारा मार्केट डाउन ही आपको देखने को मिल रही है, जिसके वजह से इसमें भी गिरावट है और कुछ भी अभी तक पंपिंग देखने को नहीं मिली है। आप देखेंगे ये, क्योंकि ये जो है 24 सितंबर को क्या हुई थी, 24 सितंबर को आप देखेंगे दोस्तों कि ये लिस्ट हुई थी। 24 सितंबर को आप देख ले, 24 सितंबर को ये लिस्ट हुई थी। तो 24 सितंबर को आप अगर आप देखना चाहेंगे तो कुछ खास अभी तक इस कॉइन में पंपिंग देखने को नहीं मिली है। रीजन कि सारे कॉइन गिरे हुए हैं, जिसके वजह से जो है इसमें कुछ खास पंपिंग आप नहीं देखेंगे। यहाँ देख रहे हैं 24 सितंबर को क्या है दोस्तों, सिक्स, सिक्स डॉलर तक लगभग में सिक्स डॉलर के आसपास में ये ट्रेड की है और इससे ज़्यादा कुछ नहीं हुआ है। तो अभी चांस है ये दोनों कॉइन में कि कभी भी पंप कर सकती है जब जैसे ही मार्केट रिकवर करेगी दोस्तों। बाकी दोस्तों आप लोग अपने रिसर्च के अकॉर्डिंग इसमें इन्वेस्ट करेंगे। एक बार मैं हमेशा रिकमेंड करता हूं कि मैं आपको एक रास्ता बताता हूं, अपना ओपिनियन आप लोगों के सामने, सामने रखता हूं दोस्तों। बाकी आप अपने अकॉर्डिंग रिसर्च एक बार ज़रूर कर लें कि क्या सच में ये आगे जाके आपको प्रॉफिट देगा, क्योंकि अभी तक इस कॉइन में कोई पंपिंग नहीं देखने को मिली है बाइनेंस जैसे प्लेटफॉर्म पे लिस्ट होने के बाद, जैसा कि और कॉइन में होता है। जैसे कि मैंने पिछला वाले वीडियो बनाया बताया था कि गाला लिस्ट होते के साथ किस तरीके से उसके प्राइस में पंपिंग हुई है और लगातार पंपिंग भी होती गई है। उसके पहले क्वांट के बारे में भी मैंने बताया था कि क्वांट भी बहुत अच्छा रिटर्न आप लोगों को दी है। तो एक बार अपने एंड से रिसर्च करिए, उसके बाद इन्वेस्ट करिए दोस्तों।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको अच्छी लगी है तो एक लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो डू सब्सक्राइब राइट नाउ. धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।